हेलो फ्रेंड्स, priya'r kitchen में आप सभी लोगों को स्वागत है। आज देखिए मैं लेकर आई हूँ एक Ilisha fish recipe. ये जो फिश है बंगाली एक ट्रेडिशनल रेसिपी है, इसे Ilish vhapa बोलते हैं। तो ये जो फिश है इसे Steam करके बनाया जाता है। तो देख सकते हैं देखने में कितना यम्मी लग रहा है, लेकिन खाने में उतना ही टेस्टी है और बनाने में उतना ही ईजी है। इसे बनाने में ज़्यादा ingredients भी नहीं लगते और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगते, फटाफट बन जाता है। तो चलिए देखते हैं ये Ilish vhapa का रेसिपी, इसे हमने कैसे बनाया है। और आप लोग में से जो मेरे बंगाली फ्रेंड्स हैं उन लोगों को तो पता ही होगा Ilish vhapa के बारे में। तो ये जो है एक bengoli_traditional recipe. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए।
सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने चार पीस Ilisha fish लिए हैं, जिसको हमने अच्छे से धो के नमक हल्दी लगा के इसको रख दिए हैं। 10 मिनट पहले ही जो है नमक हल्दी लगा दिया था। तो इसमें देने के लिए कुछ मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए देखिए एक लिए हैं मिक्सर जार, तो उसमें मैं दो से ढाई चम्मच जो ये ब्लैक Master seeds मतलब काला वाला जो सरसों है उसको लिए हैं, वन चौथाई चम्मच नमक और तीन चार हरी मिर्च को डाल के जो है इसका एक पेस्ट बना लेंगे। पहले हम इसका थोड़ा सा पाउडर बनाएंगे, फिर उसमें पानी डाल के जो है एक अच्छा स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो इधर देखिए हमारा पेस्ट जो है एकदम रेडी है। देख सकते हैं कितना जो है अच्छे से पेस्ट बन गया है। आप लोग भी जब सरसों को पेस्ट बनाइए ऐसे करके बनाइए और Steam करके बनाएंगे। तो उसके लिए ले लिए हैं एक टिफिन बॉक्स। बॉक्स के अंदर जो है हम ये मछली चार पीस जो मछली है
इसे हम अंदर में सेट कर देंगे।
सेट कर देने के बाद इसके अंदर मैं थोड़ा सा और दो हरी मिर्च दूंगी। ये मछली में जो है ज़्यादा मसाला तो इस्तेमाल होता नहीं है, खाली ये सरसों और हरी मिर्च से ही जो है ये मछली रेसिपी बनता है। तो देख सकते हैं हमने सरसों का पेस्ट को भी जो है इसमें डाल दिया है और मिक्सर जार को धो के थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे, दो चम्मच से तीन चम्मच के करीब। तो देख सकते हैं ऐड कर दिया। इसमें अभी
अभी जो है मैं दूंगी दो चम्मच के करीब सरसों का तेल। तो इसमें जो है सरसों और सरसों का तेल से ही जो है बनाया जाता है। स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि हमने मछली में भी जो है नमक दिया था, तो और, और दे रहे हैं वन चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, वन चौथाई चम्मच मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर देने से जो है बहुत अच्छा कलर आएगा। तो चलिए इसको जो है दे के सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं मैं कैसे करके कर रही हूँ। इसको थोड़ा सा हिलाने पर ही जो है ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये जो अच्छे से मिक्स हो गया है। तो ये जो मछली है इसको अभी जो है थोड़ा सा मतलब पलट देंगे, देख सकते हैं। तो ऐसे ही करके जो है सब मछली को मैं पलट दिए हैं। देने के बाद इसको ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन ले देने के बाद जो अभी गैस के तरफ देख सकते हैं हमने फ्राई पैन में जो है पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो पानी जो है गर्म हो गया है। इसके ऊपर रखेंगे एक स्टैंड। स्टैंड के ऊपर जो है ये टिफिन बॉक्स को रखेंगे। रख के इस पानी को उबाल आने के लिए देंगे। तो देख सकते हैं पानी जो है अभी उबल रहा है। तो इसको जो है अभी मैं ढक्कन लगा दूंगी। ढक्कन लगा के 10 मिनट के लिए इसे Steam में पकने के लिए छोड़ दूंगी। तो चलिए इसको Steam में पकने देते हैं।
तो इधर देख सकते हैं 10 मिनट हो गया है तो हमारा जो है ये बन गया है। तो गैस को बंद कर देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ठंडा हो जाएगा तब आप लोगों को दिखाएंगे। तो इधर देख सकते हैं ठंडा हो गया था, तो हमने जो है इसको निकाल लिया है। तो वाह, कितना अच्छा से बन गया है, देख सकते हैं कितना गाढ़ा गाढ़ा हो गया है। तो हमारा जो है एक बिल्कुल बन के रेडी है। तो इसे जो है मैं ऊपर नीचे ऐसे करके मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद ही जो है हमारा ये Ilish Bhapa बन के एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। तो देख सकते हैं इसका ग्रेवी भी जो है कितना गाढ़ा बना है और मछली भी जो है अच्छे से पक गया है। ये Ilish Bhapa बनाने में ज़्यादा ingredients भी नहीं लगता है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। फटाफट और कम ingredients से जो है ये Ilish Bhapa बन के रेडी हो जाता है। तो हमारा जो है Ilish Bhapa एकदम रेडी है। इसके गर्मा गर्म चावल के साथ परोसिए। तो कैसा लगा मेरे Ilish Bhapa का रेसिपी जी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी जो है बरसात के मौसम है और बरसात के मौसम में जो है ये मछली मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाते हैं। तो आप लोग भी एक बार इस तरह से बना के ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगते हैं खाने में। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, ज़्यादा ingredients भी नहीं, फटाफट बन जाते हैं और खाने में जो है एकदम लाजवाब होता है। तो चलिए ये रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। चैनल में अगर नए हैं तो रेड कलर का बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फिर मिलते हैं अगला कोई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you.